फ्रेंड्स, मैं हूँ रेनू और आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ रसमलाई केक। बहुत ही स्पेशल केक है ये, स्पेशली ऑर्डर दे के बनवाया है। तो फ्रेंड्स, ये उन्होंने ही दिया है जिनको, जिन्होंने ये केक ऑर्डर दिया था, रसमलाई दो packets.
बैक my channel ये देखिए ये रस मलाई है और यहाँ पे ये दिख रही होगी रस मलाई और ये वो दीदी ने ही दिया है दोनों तो देख सकते हो और बहुत ही यमी और टेस्टी केक बनने वाला है।
तो फ्रेंड्स, आज हम रसमलाई केक बनाते हो और एक थीम कार्टून केक भी बनाते हैं। कार्टून केक बहुत ही ब्यूटीफुल है फ्रेंड्स, आगे पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा। और ये रसमलाई पूरी आपको फिलअप करनी है पूरे केक में।
तो फ्रेंड्स चलते हैं हम रेसिपी बनाने के लिए और ये देखिए हमारा जो स्पंज है वो बन के रेडी
तो फ्रेंड्स, आपको बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है। ये हमारा स्पंज बन के रेडी है, यमी यमी और टेस्टी सा रसमलाई केक।
तो चलिए फ्रेंड्स अपन बनाते हैं, पहले कट कर लेते हैं हम।
तो फ्रेंड्स, अभी मेरा एक्सप्रेशन देखिए, ये मेरा लड़का आता है, बोलते हैं मम्मी मुझे रसमलाई चाहिए, तो मैं चिल्लाती हूँ। और फ्रेंड्स, मेरा एक्सप्रेशन देख सकते हो कितना बुरा था। और मैंने उसे समझाया कि वो दीदी ने दिया है केक के लिए, मैं आपको बाहर से फिर से ला के दूँगी, तो इसको बिल्कुल भी नहीं दिया मैंने। और ये देखिए, आज हम केक के लिए यूज़ करने वाले हैं भर भर के। और जिन्होंने भी केक ऑर्डर दिया था रसमलाई केक, उनको रियल रसमलाई केक चाहिए था, तो उन्होंने स्पेशली रसमलाई हमें ला के दी थी पूरी टू हंड्रेड रुपीज़ की, बहुत ही महंगी रसमलाई आती है फ्रेंड्स। और आज हम रसमलाई केक बनाने वाले हैं, बहुत ही यमी यमी और टेस्टी सा। फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने तीनों लेयर्स में कट कर लिया है चाकू से और धागे के मदद से। तो फ्रेंड्स, ये रसमलाई है और अब हम इसे आ, मतलब जो रस है वो अलग करेंगे और मलाई उस अलग करेंगे इस तरीके से। और देख सकते हो ये टू पैकेट्स मैंने पूरे डाल लिए हैं रसमलाई केक में, बहुत ही यमी और टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। मलाई तो सबको ही पसंद है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने इसे खोल रही थी और ये देखिए, ये पूरा रस मैंने निकाल दिया और शुगर सिर्फ हम इससे ही करेंगे। जाम से निकल रहा था, एकदम ज़ोर से निकालना पड़ रहा है। और देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने निकाल दिया, ऑलरेडी निकल गया। तो ये देखिए हमारा रस मलाई, और धूप इतनी गिर रही थी कि मतलब आपको रस मलाई भी नहीं दिख रही, छोटे छोटे रस मलाई है और एक में बड़े बड़े। पूरा रस मैंने निकाल दिया है और जो रस मलाई है वो एक बाजू में करेंगे क्योंकि मलाई हम अंदर में फिल करेंगे और रस मलाई है वो केक में। तो फ्रेंड्स, पूरे केक को हम रस मलाई बनाते हैं। <laughs> तो फ्रेंड्स, देख सकते हो मैंने लिया है केक बेस और इसे अभी हम थोड़ा सा क्रीम लगाएंगे क्योंकि हमारा जो केक है वो हिले ना। जो नीचे वाला केक बेस है उसे रख दिया है और जो हमारी रस मलाई है वो अब हम इसमें डालेंगे। ये रसमलाई है और इसमें कुछ भी पानी भी नहीं और दूध कुछ भी ऐड नहीं करना है, आपको ओनली इस तरीके से यहाँ डाल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, रसमलाई आपको भर भर के डालना है यहाँ और शुगर सिर्फ इस तरीके से कर लेना है। बहुत ही यमी लगता है, टेस्टी लगता है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स एक बार। तो मैंने यहाँ व्हिप क्रीम डाली है और इस तरीके से स्प्रेड कर लेना है। तो देखिए आपको पूरा दिख रहा है कि नहीं, वो भी मैं देख रही हूँ। उनको रसमलाई केक चाहिए था और बिल्कुल भी मेरे पास रसमलाई क्रस्ट से हम बना सकते हैं नॉर्मली सिंपली या बट वो जो रियल वाली रसमलाई है ना, वो खाने में बहुत ही मज़ा है। वो मैंने जो भी रसमलाई थी वो डाला क्रस की जगह यहाँ और हम रसमलाई से शुगर सिप कर दिया है और जो भर भर के हम यहाँ रसमलाई की जो मलाई है वो डालेंगे फ्रेंड्स लेयर बाय लेयर। तो इस तरीके से आपको लगाते जाना है, एकदम भर भर के डाला है मैंने, जितने भी थे दोनों को दोनों डाल के खाली कर दिए। और इस तरीके से मैंने पूरी रसमलाई से केक को कवर किया है और जो सेकेंड लेयर है वो रख देते हैं और इसे भी इस रसमलाई से सोक कर लेते हैं। तो रसमलाई केक बहुत दिन से चाहिए था, बट रियल रसमलाई और नॉर्मल रसमलाई तो हम बना सकते हैं, बस इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत ही यमी है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और मुझे तो लगता है मतलब जैसे रसमलाई होता है ना वैसे ही सेम टू सेम केक भी बन के रेडी होता है इसका। और ये देखिए मैंने इस तरीके से पूरा फिलअप कर दिया है इस तरीके से। उन्होंने जो फ़ोटो भेजा था ना वो मेरे लिए नामुमकिन की जैसी था, मतलब मैं बनाऊंगी या ना बनाऊंगी पता नहीं, पहली बार ट्राई कर रही थी। केक रेनबो थीम केक जैसी ही है सेम टू सेम फ्रेंड्स। और मेरे साथ एक क्रीम थोड़ा ज़्यादा गिर गई फ्रेंड्स, और इस तरीके से क्रीम लगा के स्प्रेड कर देना है। तो फ्रेंड्स मैंने वो केक जैसे उन्होंने फ़ोटो भेजा था वैसे ही बना कर रेडी किया है सेम टू सेम। मैं मतलब कुछ चीज़ न्यू कुछ ट्राई करने जाती हूँ तो मुझे लगता है कि कुछ गलत ना हो जाए, तो बट ये इतना परफेक्ट हुआ कि मुझे भी बहुत ही पसंद आया फ्रेंड्स। रसमलाई मैंने डाली है और इस तरीके से आपको स्प्रेड कर लेना है। और अब हम मलाई डालेंगे वो बहुत सारी भर भर के, तो इस तरीके से आपको डालना है, बहुत ही एक एक नहीं रखना फ्रेंड्स, और आपको थोड़ा थोड़ा निकाल निकाल के रखना है। चम्मच से डालती तो एक ही एक ही जगह में बैठ जाता, तो मैंने हाथ से डाला है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही यमी और टेस्टी जैसे रसमलाई होता है वैसे ही हम तो सेम टू सेम हमारा जो केक का टेस्ट है वो आने वाला है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा ये ऑर्डर का केक है। तो रसमलाई केक चाहिए था और कार्टून थीम रेनबो केक चाहिए था, रेनबो की जैसी डिज़ाइन होती है वैसे, बट मेरे पास फॉन्डेंट नहीं था, तो दीदी ने बोला कि आप क्रीम से बना के दो, तो मैंने क्रीम से बनाई हूँ। इसका जो डेकोरेशन हो बहुत ही ब्यूटीफुल है फ्रेंड्स, कार्टून केक। तीन चार घंटे लगाए मैंने इस पूरे केक को। तो ये देखिए फ्रेंड्स मलाई मैंने कितनी सारी डाली है भर भर के, और ये इतना धूप गिरा था कि आपको अच्छे से नहीं दिख रहा है। ये देखिए हमारे जो डिब्बे हैं वो भी खाली हो गए हैं और मैंने पूरा इसमें डाल दिया है। और टू हंड्रेड रुपीज़ के रसमलाई मैंने डाले हैं। और ये देखिए ये आपको अभी धूप की वजह से अच्छे से नहीं दिख रहा है। और जो तीसरी लेयर है वो अब हम इसके ऊपर रख देंगे और देखिए इस तरीके से, और थोड़ा हमारा मलाई है वो डालेंगे और इस तरीके से, और थोड़ा थोड़ा करके आपको डाल लेना है। बहुत ही यमी सा और टेस्टी सा हमारा केक बन के रेडी होता है। ये देखिए एकदम ध्यान से हम काम करते हैं।
और इस तरीके से और मैंने यहाँ डाल लिया पूरा रसमलाई, हमारा रसमलाई पूरा ख़त्म हो गया। आप नॉर्मल रसमलाई बहुत बार खाएँगे फ्रेंड्स, ये एक बार आप ट्राई करिएगा, एक बार खाएँगे तो बार बार खाएँगे। और एक बार फ्रेंड्स इसमें पिस्ता यूज़ करना बहुत ही यमी लगता है फ्रेंड्स। और जो हमारे कटोरी है वो खाली हो गए हैं और ये है व्हिप क्रीम, अब हम डालेंगे और इसकी अच्छे से क्रम कोटिंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वाला उनको केक चाहिए था बट मेरे पास फॉन्डेंट नहीं था, तो दीदी ने बोला कि क्रीम से बनाने के लिए, तो ऐसा सेम टू सेम मैंने केक बनाया है, बहुत ही ब्यूटीफुल सा कार्टून केक। तो फ्रेंड्स वीडियो मैंने थोड़ा सा फास्ट किया है क्योंकि बहुत ही लंबा हो जाता है। अब फ्रेंड्स अब हम कर रहे हैं इसकी क्रम कोटिंग और इस तरीके से आपको क्रीम लगा के अच्छी तरीके से क्रम कोटिंग कर लेनी है। पहले आपको क्रम कोटिंग कर लेनी है, बाद में केक की फिनिशिंग। तो फ्रेंड्स बहुत ही ब्यूटीफुल सा और डेकोरेशन इसका होने वाला है कार्टून केक। पूरे तीन चार घंटे मैंने लगा दिए इसमें। दीदी ने कार्टून केक भेजा था तो समझ नहीं आ रहा था कि ये बनाऊंगी कि नहीं, मतलब क्रीम से तो बनाऊंगी बट पूरे कारीगरी जो है वो बहुत ही ध्यान से बनानी थी। तो फ्रेंड्स आगे देखते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ थोड़ा थोड़ा क्रीम लेके अच्छे से स्प्रेड कर लेना है और इसकी फिनिशिंग जो है एकदम परफेक्ट करनी है। तो इस तरीके से मैंने क्रीम लगा के पूरे केक को स्प्रेड कर लिया है और ऊपर के साइड में भी थोड़ा क्रीम लेके इस तरीके से स्प्रेड कर लेना है। वीडियो मैंने थोड़ी सी फास्ट की है फ्रेंड्स क्योंकि बहुत ही लंबी हो जाती है, आप देखना भी नहीं चाहेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने पूरे केक को कवर कर लिया है, इसकी आइसिंग कर ली है। तो फ्रेंड्स मैं आज आगे बैठ के आपको दिखा रही हूँ कैसा लगा, ज़रूर कमेंट करके बताना। तो इस तरीके से जो हमारे केक की फिनिशिंग है वो हो गई है। हम फ्रेंड्स दस मिनट के लिए इसे फ्रिज में रख देते हैं और एकदम साफ़ सुथरे नैपकिन से आपको एकदम साइड से इसे कवर कर लेना है, मतलब जो हमारी क्रीम है एक्स्ट्रा की। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने यहाँ ड्राइंग बना ली है। एक देखिए नोट्स में इतनी अच्छी ड्राइंग नहीं बनाई है और जिन्होंने जैसे ही उन्होंने फ़ोटो भेजा था वैसे ही सेम टू सेम मैंने बनाया है टूथपिक से फ्रेंड्स। तो देखिए हमारा जो कार्टून है, सोच रही थी मतलब कैसा होगा। फ्रेंड्स पहले ऐसे आपको कर लेने से ना बहुत ही इजी तरीके से आप बना सकते हो। फ्रेंड्स पहले से आपको टूथपिक से इस तरीके से कर लेना है क्योंकि जो चॉकलेट गनाश के साथ आपको बहुत ही इजी तरीके से बाद में काम कर सकते हैं। तो मैंने ये चॉकलेट गनाश लिया है दूध और डार्क कंपाउंड मेल्ट करके और इस तरीके से पूरे केक की आउटलाइन आपको कर लेनी है, बहुत ही सुंदर सी कार्टून केक। तो देखिए फ्रेंड्स मैं <laughs> डर रही थी क्योंकि मेरी परफेक्ट कार्टून केक बनेगी कि नहीं, तो मैंने इसे टूथपिक से बनाया है तो ये अच्छे से बन गई है। इसे मैंने आधा घंटा लगाया <laughs> अच्छे से ड्राइंग निकालने में टूथपिक से। तो इस तरीके से मैंने एकदम प्रॉपरली बना दिया और टूथपिक से गनाश आपकी नहीं फैल रही है तो आप टूथपिक से भी कर सकते हो इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ। कार्टून यूनिकॉर्न केक है और ये बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। ये देखिए मेरे बेटे के बर्थडे के लिए बनाया था रैम्बो केक, ये रैम्बो नहीं यूनिकॉर्न केक है और मैंने रैम्बो रैम्बो बोल रही थी आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से यूनिकॉर्न का जो ऊपर वाला होता है, वो इस तरीके से आपको बना लेने हैं। और देखिए इसके आँखें एकदम बारीक बारीक चीज़ों का बहुत अच्छी तरीके से मैंने ख्याल रखा है। और ये देखिए इस तरीके से आपको ड्रॉ कर लेना है। और देखिए यूनिकॉर्न कार्टून केक आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना फ्रेंड्स। और ये देखिए आँख भी मैंने इस तरीके से बना ली है। और आप टूथपिक का भी यूज़ कर सकते हो फ्रेंड्स इस तरीके से, क्योंकि फिलअप अच्छे से नहीं हो रहा है तो। फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने पूरे केक को कवर कर लिया है। अब यहाँ हम कलर कलर खेलेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा जो केक है वो बन के रेडी है। और ये देखिए मैंने लिया यहाँ कलर कलर खेलने के लिए। तो थोड़ा व्हिप क्रीम मैंने लिया है और यहाँ येलो कलर और ब्लू कलर और पिंक कलर और रेड कलर ऐसे लिए फ्रेंड्स। कलर कलर आपको ऐसे लग रहा था कि मैं होली खेलने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स इससे ना थोड़ा थोड़ा आपको मिक्स कर लेना है अच्छे से और हमें यहाँ ना थोड़ा थोड़ा केक के ऊपर रेनबो केक के जैसे बनाना है और इसलिए मैं इस तरीके से क्रीम को स्प्रेड कर ली हूँ, मतलब मिक्स कर ले रही हूँ। ज़्यादा इसे मुझे टाइम लगा फ्रेंड्स बनाने में, बहुत ही मतलब बहुत ही ज़्यादा टाइम, क्योंकि पूरा एक ही केक को मैंने चार पाँच घंटे लगाए कि ऐसे बनाना है ऐसे बनाना है, बिल्कुल भी इसमें गलती नहीं होनी है। तो इस तरीके से मैंने पूरे कलर्स को मिक्स कर लिए हैं। इस देख सकते हो फ्रेंड्स बहुत ही यूनिक सा हमारा केक बन के रेडी होने वाला है। फ्रेंड्स कार्टून यूनिकॉर्न केक आपको कैसा लगता है ज़रूर कमेंट करके बताना। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ब्लू कलर भी मैंने कर लिया है और फोर कलर हमारे जो रेडी है वाइट अलग से। तो फ्रेंड्स वाइट कलर हम अलग से लेंगे। तो ये देखिए फोर कलर्स और मैंने अभी लिया है केक। अब हम यहाँ वाइट कलर लिया है और छोटू सा नोज़ल लिया है, बहुत ही छोटू सा, बिल्कुल भी बड़ा नोज़ल आपको नहीं लेना है। और जो मुंह है यूनिकॉर्न का उसे अच्छे से कवर अप कर लेना है इस तरीके से। तो देख सकते हो फ्रेंड्स पूरे केक को मतलब इस तरीके से यूनिकॉर्न के जो मुंह है आगे वाला उसे कर लेना है। और बहुत ही ब्यूटीफुल सा हमारा यूनिकॉर्न केक लगने वाला है, कार्टून केक। फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने पूरे वाइट क्रीम से कवर कर दिया है। अब हम इसकी आउटलाइन करेंगे, जो साइड से जो केक का फिनिशिंग है उसको भी हम कलर कलर से ही कवर अप करेंगे। तो मैंने यहाँ येलो कलर लिया है और देखिए ओनली आपको इधर ही करना है बस हो। इस तरीके से येलो कलर से केक को कवर कर लिया है। अब मैंने यहाँ येलो कलर की आउटलाइन भी कर दी है, आप देख सकते हो साइड में पूरे आउटलाइन से आपको साइड से कवर करते जाना है। तो मैंने यहाँ लिया है रेड कलर और रेड कलर से एकदम डॉट डॉट रखा है, आप देख सकते हो बहुत ही छोटी वाली नोज़ल मैंने लिया है। और देखिए ऊपर के साइड में बस हो गया। और अब हम कलर अलग करेंगे। तो फ्रेंड्स मैं कलर चेंज कर रही थी ना, तब हर एक कलर मतलब पाइपिंग बैग को बार बार धो के लेके आना पड़ रहा था और पाँच पाँच मिनट के लिए मैं जा रही थी, जैसे मेरा केक कवर हो रहा था। तो देखिए फ्रेंड्स और एक बार मैंने अच्छे से यहाँ कवर अप कर लिया है साइड से। और मैंने लिया यहाँ ब्लू कलर और देखिए एकदम ऐसा लग रहा है <laughs> कि होली खेल रहे हैं। तो ये देखिए ब्लू कलर मैंने डाल लिया है इस तरीके से इस साइड में और यहाँ कान में भी थोड़ा सा लगाएंगे हम। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा यूनिकॉर्न केक कितना ब्यूटीफुल है बहुत ही मेहनत से मैंने कार्टून केक बनाया है। एक लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर बनता है फ्रेंड्स। पूरी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है रसमलाई की और स्पेशली ऑर्डर वाला यूनिकॉर्न केक। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने ब्लू कलर से कवर कर लिया है और मैं यहाँ थोड़ा सा पिंक कलर डाल के यहाँ इस साइड कवर कर लिया है। और अभी साइड से भी हमने जो आउटलाइन है वो इस तरीके से कवर कर लिया है। देख सकते हो फ्रेंड्स, जैसे रैम्बो होता है ना कलरफुल, वैसे मैंने यहाँ यूनिकॉर्न केक को बना के रेडी किया है। फ्रेंड्स आज के हमारी यूनिकॉर्न कार्टून केक की डिज़ाइनिंग आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताना और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो मैंने यहाँ जुगाड़ू वाला काम किया कि इसलिए कहाँ से अभी नोज़ल में क्रीम डालूँगी, तो मैंने यहाँ टूथपिक से ही एकदम छोटू सा आँख, वाइट आँख में जो ब्लैक था वहाँ वाइट डाल लिया है। और ये देखिए नाक में बना ली है थोड़ी सी, जैसे उस फोटो में था वही सेम टू सेम। बहुत ही दीदी खुश हुई, बहुत ही खुश हुई क्योंकि जैसे मैंने बोला था केक वैसे ही सेम टू सेम उससे भी अच्छा आपने बनाया, ऐसे बोला, मुझे मन में बहुत ही खुश हुआ। तो देखिए फ्रेंड्स ये मैंने बनाया है बेस से और मैंने बेस भी पका लिया है यहाँ ओनली स्टार्स बनाने के लिए। तो मैंने इसे बाद में ये बेस, जो बेस केक बेस होता है ना, उससे ही मैंने स्टार्स बने बनाया है और स्पेशली ये बेस इसलिए बनाया मैंने और जो बचा था वो घर में ही खा लिया हमने बेस। और क्या करते बट मेरे को केक परफेक्ट चाहिए इसलिए मैंने वो बेस भी बनाया। चलो हम घर में खा लेंगे। परफेक्ट यूनिकॉर्न कार्टून केक बन के रेडी है फ्रेंड्स। ये देखिए इसका फाइनल लुकिंग एकदम रैम्बो के जैसे। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर कमेंट करके बताना कि ये आपको कैसी लगी, रैम्बो केक लग रहा है, यूनिकॉर्न केक लग रहा है, ये यूनिकॉर्न केक कार्टून केक है फ्रेंड्स। इसका फाइनल लुक आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल है, तारीफ कितना कितना भी करूँ उतना कम है। तो फ्रेंड्स आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए मैंने थोड़ी सी मेरे पिक्चर्स डाली है इधर उधर की, आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताना।
फ्रेंड्स बहुत ही मेहनत से मैंने रसमलाई केक रेसिपी आपके साथ शेयर की है और यूनिकॉर्न केक, कार्टून केक। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यूज़फुल लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।